बताओ ना, उस अनपढ़ अनपढ़ आदमी अगर ऐसा काम कर सकता है, दुनिया के हर कोई झुक के रिस्पेक्ट कर रहा है लोग, तो वैसे अनपढ़ ठीक है देश के लिए। कि कहीं भी बीच चौराहे पे जय श्री राम बोल दो ना, तो लोग सबसे पहले आपके कैरेक्टर के बारे में पता लगा लेंगे that he is a pro BJP supporter, he is a pro Hindutvawadi supporter, he might always use to give vote to BJP. तो आप लोग प्रिडिक्शन क्यों करते हो? अगर हम बीच रोड पे जय श्री राम बोल सकते हैं तो हो सकता है मैं कांग्रेस को वोट देता हूँ। जैसे कहीं कुछ कांड हुआ, सीधे ऐसे रिलेट करते हैं जैसे प्रधानमंत्री narendra modi ने वो काम किया। आप ये क्यों भूल सकते हो कि किसी सिस्टम में दो चार लोग गलत भी हो सकते हैं? जियो का मोबाइल लो, जियो का सिम लो, लाइव आ जाओ और अंबानी को गाली दो, ये हो गया आज के देश में।
सर केजरीवाल,
परिवार में बच्चे उदंग हो जाते हैं, परिवार में बच्चे बात नहीं मानना पड़ता है, तो माँ बाप में से कोई स्ट्रिक्ट होता है तो उसको डिसिप्लिन में रखता है। फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये नहीं हुआ कि बीच अपने घर में माँ बहन की गाली दे रहे हो। फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे और डेमोक्रेसी और सेकुलरिज्म के नाम पे है ना, वही सर्वनाश कर रहा है इस देश का।
rahul gandhi के लिए तो फ्रीडम ही गायब है हमारे india से।
फ्रीडम गायब है तभी तो इतना देश दुनिया झुक झुक के सम्मान कर रहा है। अभी अमेरिका में व्हाइट हाउस में मीटिंग होने वाला है दूसरा। एक दिक्कत क्या है ना, आप ये सोचिए दुनिया के सारे बड़े बड़े लीडर, सारे बड़े बड़े लीडर अप्रिसिएट कर रहे हैं। छोड़ो अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिक्स, आप ये देखो ना कि आप अगर भारत देश में हो, आप किसी फॉरेन कंट्री में जा रहे हो, इसराइल एक देश, इसराइल के बारे में पता होगा, वहाँ पे कितना भी दो गवर्नमेंट के बीच में उनका पॉलिसी खराब होगा, वो आपस में लड़ते हैं, लेकिन कभी भी वर्ल्ड लेवल पे जाते हैं ना तो वो ये सोचते हैं कि अगर मेरा दुश्मन ये है तो पार्टी कोई भी रहेगी, दुश्मन इज ऑलवेज अ दुश्मन। यहाँ पे क्या होता है कि पूरा लोग अपॉर्चुनिस्ट हो गए हैं। जैसे सपोज कि देश में bjp है तो पाकिस्तान डरेगा, तो कांग्रेस आ गई, we are free, we can do whatever you want to do. ऐसा क्यों है? आप rahul gandhi भी बने पीएम करे और इतना स्ट्रिक्ट लॉ लाए, लड़े इनसे, तो होता क्या है कि भैया ये आएंगे तो ब्रेड मक्खन मिल जाएगी, ये आएंगे तो हमें नीम का पत्ता मिल जाएगा। ये हाल है देश का। बोलने का मतलब हिपोक्रेसी छोड़िए, देश विरोध करते, Modi विरोध करते करते देश विरोध मत कीजिए, बस यही है। मत दो Modi को वोट, मैं बोलता हूँ। लाओ अपोनेंट, कोई ऐसा लाओ, कोई ऐसा, एक मिनट भाई, कोई ऐसा लाओ ना रिप्लेसमेंट। आप कहते हो Modi हटा दो, सारा विपक्ष मिल जाता है। अब विपक्ष सारा मिल गया, आप तो खुद लड़ोगे कि कौन प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। एक बार ये विपक्ष यूनाइट होकर अगर जीत गए ना तो आपको विश्वास मानो बर्बाद कर देंगे। या तो ऐसा नेता लाओ, बोलो शान से कि यही रहेगा Modi के अपोनेंट में, यही रहेंगे।
सर एक, एक और आरोप लगता है bjp पे कि एक तरफा काम होता है, हिंदू muslim की राजनीति करती है और कुछ नहीं करती वोट देने के लिए।
अच्छा muslim, अच्छा नहीं, ठीक है ठीक है, हिंदू muslim कौन कर, एक बात बताओ ना।
भाजपा, भाजपा बड़ी लगती है, जब से आई है 2014 तब से यही चल रहा है।
देखो, हिंदू हुए muslim अपने धर्म पे गर्व करे, बात करे, लेकिन अगर मेरे कोई राम को बोलेगा तो उसको अपोनेंट में अपने भी सहने के लिए तैयार रहना होगा। अगर मैं तुम्हें कुछ नहीं बोलता हूँ तो तुम भी हमें कुछ मत बोलो, अपने अपने खुश रहो ना। अब जैसे ही कुछ हम बोलेंगे बीच चौराहे पे जय श्री राम, दूसरा उसको नेगेटिव ले लेगा, अरे भैया ये bjp का सपोर्टर है, ये हिंदुत्ववादी सपोर्टर नहीं हूँ। हिंदुत्ववादी आइडियोलॉजी क्या है? Hinduism practising something is Hinduism.
जैसे बोला जाता है ना, अहिंसा परमो धर्मम, सब समझा देते हैं अहिंसा परम धर्म है, लेकिन आगे क्या है, धर्म अहिंसा तथैव च। इसका मतलब धर्म पे हानि करने के लिए जो आप आत्मरक्षा करते हो वो भी हिंसा है। में सबसे बड़ा दिक्कत है, कोई भी चीज़ ऐसा देखते हैं ना कि जहाँ नीचा दिखाना है वहाँ दो मिनट में लड़के वो कर देते हैं, और जहाँ ब्रेवरी का बात आता है, जहाँ कुछ करने का बात आता है, वहाँ दुम दबा के भाग जाते हैं। क्यों? क्योंकि सबको अपना जान पहले प्यारा है, सबसे बड़ा प्यारा है। थिंकिंग बदलना पड़ेगा, कलम की ताकत उठाओ, कलम की ताकत उठाओ। आप छोटा छोटा काम करते हो, ज्ञान देते हो, Modi ये करे, फाइनेंस मिनिस्टर ये करे, आ, कानून मंत्री ये करे। अरे भैया वो बहुत बड़े बड़े पद पे है, आपको एक मोहल्ला नहीं चला सकते, मोहल्ला तो छोड़ो आप अकेला घर नहीं चला सकते, अब वो लोग देश चला रहा है। अब रेल का पटरी गिर गया, गाली तो ऐसे Modi को दे रहे जैसे Modi नहीं जाकर रेल का पटरी Modi जी ने काट के गिरा दी। अरे भैया स्टाफ से गलती हो सकता है, वो जो क्राइम है उसको सजा दो, जो जो लोग है। सब चीज में bjp bjp करने का मतलब है अपोजिशन कभी नहीं जीत सकती। आप bjp का कमी मत गिनाओ, आप बोलो कि मैं ये करूंगा आने वाले टाइम में, तभी you can win, otherwise you will have to face for 70 to 80 years.
मेरे भाई ने बहुत बढ़िया बात बोली। हमारी हो सकता है विचारधारा अलग हो सकती है, पर बाहर जाके rahul gandhi जी को ये नहीं बोलना चाहिए कि ये यूनियन ऑफ स्टेट है।
हाँ।
क्या वो हमारे देश को बांटना चाहता है, हमारे देश के टुकड़े करना चाहता है, केरला को अलग करना चाहता है, बंगाल को अलग करना चाहता है, कश्मीर को अलग करना चाहता है? rahul gandhi चाहता है क्या है? ये आपस में
सर वो तो भारत जोड़ो यात्रा पे निकले थे, भारत जोड़ने की बात कर
भारत जोड़ो यात्रा नहीं है, वो सारे ऑपोजिशन को मिला के अपनी दुकानें चलाना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ दुकानें चलाना चाहते हैं।
अच्छा अभी एक कांग्रेस का भी।
Modi जी देश को चलाना चाहते हैं, वो अपनी दुकान चलाना चाहते हैं। वो सिर्फ Modi जी को गाली देके अपनी दुकानें चलाएंगे। केजरीवाल को देखो, एक बार उसको सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर क्या मिला, ट्रांसफर पोस्टिंग शुरू कर दी उसने। हमारे Modi जी क्या ऐसे करते हैं? Modi जी का सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, एक ही नारा है उनका, जय श्री राम। हर हिंदू को गर्व है आज Modi जी के ऊपर।
सर विपक्ष वाले कहते हैं अच्छे दिन की बात की थी Modi सरकार ने, लेकिन अच्छे दिन अभी तक नहीं आए हैं। कैसे अच्छे दिन चाहिए ये बताइए।
अगर पैंडेमिक में हमारे 220 करोड़ लोगों को हमारा टीकाकरण हो गया तो क्या गलत करा Modi जी ने? 80 करोड़ लोगों को राशन दे दिया तो क्या गलत कर दिया? आज हाईवे बना दिए तो Modi जी ने गलत कर दिया? आज हर जगह रोजगार दे दिया तो Modi जी ने गलत कर दिया? Modi जी ने गलत क्या करा वो तो।